साथियो आदाव आपका इस्तंबाल है हमारे चैनल श्रमाय उर्दू हिंदी है आज हम करने आ रहा है एन आ यो एस किलास टेंथ हिंदी 201 का टिये में 2023 और 2024 का प्रश नमबर एक है बित्ती विभारी जागरी कवीता में प्राकर्तिक सोदाय का सुन्दर चरित रहे उसे अपने देनिक जीवन में प्राकर्तिक में क्या परिवर्तन करने चाहते हैं तो मैंने इसका का उप्षन करा है अगर आपको टिये में असाइमेंट प्रेक्टिकल नोट्स और बुक्स हैल बुक्स चाहिए तो आउन से कॉन्टेक्ट कर सकते प्रेश नमबर एक का जवाब है बीती भीकारी जागरी कवीता में सोद्रिय का सुन्दर चरित रहे जो हमें उसके साथ जोडने और समर्थन करने की अनुभूती देता है मैं भी अपने देनिक जीवन में प्राकर्तिक से गहरी जुडाओ बनाना चाहता हूँ मैं प्राकर्तिक इस्थलो की सुन्दरता को अधिक समझना और उसमें विचार विमश करना चाहता हूँ इसके साथ ही में अपने परियावरण के पर्ति संदेव शील बन कर प्राकर्तिके सर्रक्षा की पर्ति अपना योगदान देने के लिए सक्रिय रूप से काम करना चाहता हूँ इसके बाद जो है अगला सवाल नंबर दो जो है वो शुरू हो जाता है तवाल नंबर दो जो है यह है कि भारत की ये बहादुर बेटिया पाट के संदर्ब में महीला शक्ति करण पर टिप्णी करें तो इसका जवाब है कि भारत की बहादुर बेटिया पाट में महीला शक्ति करण पर टिप्णी बारत की ये बहादुर बेटिया एक पेरिक पार्ट है जो हमें महिलाव के असीम शक्ति और साहस को समझाता है इस पार्ट में इसपष्ट होता है कि महिलाय समाज अर्थ विवस्ता राजनी की शिक्षा और केल में अपनी पहचान बना रही है महिला शक्ति करण राश्टिय विकास के अत्यंद महात्पून है इसे बढ़ाने के लिए समाज सरकार और व्यक्तियों को मिलकर कदम उठाना होगा शिक्षा स्वतंत्रता समान वेतन के साथ अधिक महिलाओं को रोजगार मौका मिलना चाहिए इसके बाद जो है सवाल नमबर तीन है अपना पराया पाट से स्वास्त में आप क्या संदेश ग्राउं करते हैं अपने शब्दों में लिखें उत्तरे अपना पराया पाट से स्वास्त के संबंद में हमें ये संदेश मिलता है कि हमारे शरीर के सहत और सुख शान्ती के लिए अपने जीवन में सकरात्मक परिवर्तन करना आवशाच है अच्छे स्वास्त के लिए वियायाम योग और स्वास्त आहार का पालन करना महतबून है ये एक स्वास्त मांसिक स्थिती और सकरात्मक सूच के साथ सैयोजित होना भी जरूरी है हमें अपने शरीर की सुनी और उसकी देखभाल करनी चाहिए और साथ ही दूसरों के का भी खयाल लगना चाहिए स्वास्त रहने में हमें संधिर्थ, सम्मान और सुखी जीवन का आनन उठा सकते है प्रेश नमबर चारे गिल्लू पार्ट्व के आदार पर मनुष्य पशु पक्षी के प्रास्वर संबन में उलेक कीजिए इसका उत्तर है कि गिल्लू एक लोग पर ये कता है जो भारती संस्किर्थी, संस्किर्थी में बच्चों की शिक्षा देने वाली है ये कता एक पक्षी मेना के जीवन को दर्शाती है जो अद्भुद मनुविज्यानिक योग्यता रखता है गिल्लू अपने दोस्त बंटी के साथ अनेक चालाकियों का सामना करता है गिल्लू और मेना के प्रास्पर संबन देखने पर हम देखते हैं कि पक्षियों के साथ मनुष्य के बीच एक विशेज जुडाव हो सकता है ये कता दिखाती है कि जैसे मेने गिल्लू के साथ एक दोस्ताना संबन बना है और उस रस से उस से बाच्चीत करता है ठीक उसी तरह मनुष्य भी पक्षियों के साथ अपने आज़ पास की प्राकर्तिक जगत के साथ एक संबन बना सकता है पाच्वा प्रेशन है कि रोबर्ट नर्सिंग हॉम के पार्ट के आधार पर जीवन की सतर उत्ता को इश्पट कीजिए आपके लिए जीवन में क्या अधिक महातापून है तर्क सही दुत्तर जीजिए इसका जवाब है रोबर्ट नर्सिंग हॉम एक दे बाल ग्रे है जो बूरो के लिए इस्थाई अवास परदान करता है इस पार्ट इस गतन में रहने वाले एक बूरे व्यक्ति रोबर्ट नर्सिंग हॉम ने अपने जीवन की सतरक्ता को पाता है इस पार्ट इसे इसपश होता है कि जीवन सतरक्ता व्यक्ति के लिए कार्तिक और मानुए संबन सेवन समर्थन और संबान में इस्थापित होती है रोबर्ट नर्सिंग हॉम वाले व्यक्ति को एक परिवार की भावना सातिधारी और परोपाक्री रूप से अनुभाव करने का उसर मिलता है जिससे उन्हें आत्म सम्मान और संबन्दित अनुमती होती है जीवन में मेरे लिए सबसे महत्पून विचारो में सहार यता समर्थन सक्चे रिश्टे सेता भाव सव भाव स्वास्थ और स्मिर्थि शामिल है संबंदों के महत्व अनमोल हैं क्योंकि ये जीवन के सबसे अच्छे पलो को देते हैं सेवा और समर्थन में जीवन का असली अर्थ प्राप्त होता है जो सिर्फ अपने लिए नहीं बलके समाज के लिए भी उप्योग है अतिरिक्ट एक सार्थिक जीवन के लिए ये तर्ख है कि अपने स्वास्त का धियान लखना और अपने उद्देशों की प्रासी के लिए अध्यन है और आत्म विकास का भी महत्वून बनना चाहिए इस मिर्थी ने केवल सतर्ख जीवन का आनन बरता है बलकि दूसरों के साथ साजा करने के लिए भी साधन परदान करती है प्रश नमबर चे के आखरी सवाल हमारे देश में साथते हैं कि छेतर में हिंदी लेकिकाओं का बहुमुल्य योगदान रहा है इसका जवाब है कि परियोजनाए शेशिक हिंदी महीला लेकिकाओं का बहुमुल्य योगदान रहा है भारती है सहित्ती के छेतर में हिंदी महीला लेकिकाओं अपने सहित्ती रचनाओं द्वारा एक वशिश इस्तान है उन्होंने अपने शब्दों के माध्यम से सामाजिक राजनीति, तांस्किर्टिक और मांसिक मुद्दों को सुलजाने की से महातपुन योगदान दिया है महादेवी वर्वा जनम 26 माच 1907, निधन 11 सितंबर 1907, सम्मान ज्यान पदी पुरुषकार 1912, चरित्र महादेवी एक परसित कवीता थी, जिने कवीता है भावक्ता और हसेतिये से भरी होती है इंद्रा गोरस्वामी जनम इनका ये है निधन इस दिन में हुआ सम्मान के अकादमी पुरुषकार चैद इंद्रा गोस्वामी विभिन उपनियास कहानी और कवीताओं को परसित लिखे हैं जिनोंने महीला और समाज के मुद्दों पर लिखा है इसके बाद तीसरी है कमला सराय जनम 31 जन्वरी 1934 निधन 35 मही 2009 सम्मान पदमशिरी 2000 से चरित कमला सुरहिया एक विख्स कवीता कलाकार और नाटक कार ती मंत्र बंडारी जनम 26 अप्रेल 1934 सम्मान प्रकादमिक पुरुषकार 2004 मुत्र बंडारी एक परसिद 193 आत्म परिशत जनम अक्टूबर निधन 27 नॉवंबर 2005 सम्मान ज्यान पदी पुरुषकार 1981 में पदमशन चरित अमरित परिशत एक परमुक कवीता थी जिन्हें कवीता है प्रेम जीवन वानियों बहुत विचारों को बाया करती तो यह था भाई आपका जो है टीए में हिंदी का 2023 के बच्चों के लिए इनका एक्जाम जो है अक्टूबर नमंबर में उन दोनों के लिए एक ही तरह का टीए में एक ही बार आता है उमीर है कि आपको यह मालूमात पसला है यह तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें